हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने infinix note 30 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में ऑटो टच की प्रॉब्लम आती है ना, आपका फ़ोन अपने आप ही ऑटो टच करने लग जाता है, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को रीसेट करना है, यानी कि इन सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए, अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी ऐप को उंगली से आप दबा के रखेंगे ना, तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन होगा इस तरीके का। इसमें आपको ये ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे आपको टैप करना है। आपका ये वाला पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको है ना ये ऑप्शन मिलता है स्टोरेज एंड कैच का, ये वाला ऑप्शन आपको टैप करना है। इसके अंदर दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले इसे क्लियर कैच पे टैप करना है, ठीक है, और इसके बाद आपको इसे क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। तो आपका एक पेज आएगा डिलीट ऐप डेटा का, इसमें आपको ओके कर देना है। तो आपका ये यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा आपका ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट करना है, जिससे आपके फ़ोन की ऑटो टच की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लग पाता है। तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, इसके लिए आपको फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है। इसके बाद आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको है ना सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम पे टैप करना है, ठीक है। इसके अगले पेज में आपको ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। तो आपको है ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो आपको उसे टैप करना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो ऑटो टच की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ना अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फोन में जो भी ऐप आपका अपडेट नहीं है तो उसे आपको अपडेट कर लेना है, ठीक है। इसके लिए फोन का आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर एक प्रोफाइल पिक्चर होती है आपकी, ठीक है, इसे टैप करना है तो आपका ये वाला पेज आएगा। इसमें आपको ये मैनेज ऐप का ऑप्शन टैप करना है, ठीक है, मैनेज ऐप। इसके अंदर आपको ये अपडेट अवेलेबल के नीचे आपको सी डिटेल पे टैप करना है तो आपका ये वाला पेज आएगा। इसमें आपको वो सभी ऐप्स आपको दिखाई देंगे जो आपके अपडेट नहीं है, ठीक है। तो इन सभी ऐप्स को अपडेट कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको आखिरी प्रोसेस करना क्या है कि आपको है ना अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन करना है, सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे सिस्टम पे आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये ऑप्शन मिलेगा रीसेट ऑप्शन, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है ना, सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस बताए सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं ना वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से आपकी ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना होगा, ठीक है।